Hey guys, welcome back. As we know that age is just a number and athletes proved many times. बहुत बार हमारे athletes प्रूफ कर चुके हैं कि उम्र सिर्फ एक number है, एक अंक है और कुछ नहीं. ये एक बार फिर साबित कर दिया है भारत के रोहन बोपन्ना जीन है. जी हाँ दोस्तों, भारत के रोहन बोपन्ना टैनिस के प्लेयर हैं और US Open 2023 में खेल रहे हैं जो की final में पहुँच चुके हैं. अब आप बोलेंगे, विशाल भाई, इसमें कौन सी खास बात है final पहुच गए? खास बात है guys, 43 साल की उम्र में पहले senior खिलाडी बने हैं, oldest person who reached into the finals, who reached in finals, 43 साल की उम्र में final पहुच चुके हैं, सबसे ज़ादा उम्र है और टैनिस में final मुकाबला कल खेलने वाले हैं. तो दोस्तों मैं आपको पूरी जानकारी देता हूँ, उन्होंने अपने round 1, round 2, quarter final, semi final में अच्छी performance दी, semi final कल पिछली रात को ही वो जीते और काफी शांदार, France की टीम को हरा कर final पहुचे हैं, नमबर 1 टीम को हरा कर final पहुचे हैं, इसलिए ये खबर बहुत खास बहुत उनके पार्टनर मैथ्यू इबडिन, जिनकी उम्र लगबग 35 साल है, वो उनके साथ खेल रहे हैं, इंडिया और उस्ट्रेलिया का ये एक तरह से कॉलाब समझे लीजिए, जो टैनिस में खेल रहा है, final मुकाबला कल होने वाला है, शाम 4.30 मिनट, 4.30 पीम पे, उपोनेंट 39 और 37 लगबग एज है उनके उपोनेंट की, जैसे कि मैंने कहा पहले भी, कि एज सिर्फ नमबर है, और सिर्फ एक दिन दूर है, हम इस Grand Slam US Open Tennis को जीतने से, मुझे उमीद है, हमारे रोहन बोपन्ना जी जरूर जीतेंगी, तो इस मैच को आप लाइब कहां देख सकते हैं ये मैच आपको Sony Live या Sony Sports 2 चानल पर लाइब देखने को मिल जाएगा, जिसके आपको सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी, Sony Live के लिए, और गाईज इसकी लाइब कोमेंटरी हम अपने चानल में करेंगे, वाच अलॉंग करेंगे, तो आप लोग प्लीज हमारे साथ जॉइन करिएगा इस फाइनल मैच के लिए, कल शाम साड़े चार बजे, दोस्तों इसी तरह से अपने एखलीज भारत का नाम रोशन करते आए हैं, और आगे करते रहें, ऐसी दुआ हम करेंगे, आप लोग भी अपना प्यार दिखाएं, कमेंट सेक्शन में, रोहन बोपन्ना जी क बड़े लोग आशिरवात दें, छोटे लोग प्यार दें, और बराबर के लोग उनको सलाम दें, चलिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, ऐसी अपडेट्स आपको लाते रहेंगे, चानल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, जै हिंद, जै भारत!